नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज फ्रेंड्स मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी जनवरी के मंथ में यानी नए साल में हम ऐसे कौन-कौन से पौधों की कटिंग लगा सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको कुछ पौधों से तो फ्लावरिंग मिलेंगी, कुछ ऐसे पौधे हैं पर्मानेंट प्लांट्स हैं जिनसे आप उनसे अपने गार्डन की खूबसूरती बढ़ा सकते हैं, यानी कि ओर्नामेंटल प्लांट के बारे में बात करूँगी। तो वीडियो में फ्रेंड्स आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो तो लाइक शेयर, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं ऐसी वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। फ्रेंड्स यहाँ पे जो फर्स्ट प्लांट है मैं बता दूँ, ये हमारा है बेबी टीयर प्लांट से हैंगिंग के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है और ये मैं नर्सरी से छोटी सी कटिंग लाई थी और अभी ये तैयार हो गया है। तो इस गमले में मैंने लगाया हुआ था, गमले बंदरों ने तोड़ दिया है और कुछ भी मैंने और पौधे भी लगाए हुए थे नर्सरी से लाके, तो इनसे यहाँ पे अलग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है क्योंकि एक गमले में कई पौधे नहीं चल सकते। तो ये हमारा बेबी टीयर प्लांट से मैंने दो हफ्ते पहले लगाया हुआ था और अभी देख सकते हैं आप कितने अच्छे से इसमें रूट आई हुई है, बहुत ही खूबसूरत ये लग रहे हैं। तो मैं इनको हैंगिंग बास्केट में लगाऊँ क्योंकि मैंने इनको हैंगिंग बास्केट के लिए लाया हुआ था, कटिंग थी ये, फिर भी मैं ऐड करी हूँ गार्डन में। तो ज़्यादा कोई रूट मुझे डैमेज नहीं करना, मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट है, आप लोग को पता ही है कि जो भी मिट्टी हम लोग बनाते हैं वो सॉफ्ट भी रहती है, जड़ भी अच्छे से आ गई है। तो कटिंग अभी इनको हम शिफ्ट कर दे रहे हैं अपनी हैंगिंग प्लांटर में। अगर हैंगिंग प्लांटर प्लांट में लगाते हैं तो फिर उनके लिए मिट्टी आपको बिल्कुल सॉफ्ट बनानी है। मिट्टी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने राइस हस्क गार्डन सॉइल थोड़ा सा इसमें कंपोस्ट ऐड किया हुआ है। इस तरीके की हैंगिंग के लिए मिट्टी तैयार करना बिल्कुल हल्की, इससे क्या होता है कि आपका जो हैंगिंग बास्केट का वो वेट भी नहीं ज़्यादा होगा और अच्छे से आपका प्लांटर भी ज़्यादा हैवी नहीं होगा और प्लांट भी अच्छे इसके रूट फैलेंगी। तो यहाँ पे मैंने यहाँ लगा दिया। इसी तरीके से वाटरिंग करना है। जब भी हम कोई कटिंग शिफ्ट करते हैं लगाते हैं तो पानी बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पे मेरी कटिंग तैयार हो गई है हैंगिंग बास्केट में। अब इसको मैंने छाँव में रखा हुआ था, आई मीन छाँव में रखना है अब। तो इसी तरीके से आप बेबी टीयर्स प्लांट की भी कटिंग लगा सकते हैं। मेरे पास नहीं तो मैंने फ़र्स्ट टाइम इनको अपने गार्डन में ऐड किया है। नेक्स्ट प्लांट की आती बारी फ्रेंड्स, तो ये है हमारा एस्टर का प्लांट है। तो ये विंटर प्लांट है, लेकिन मैं अगर बात करूँ तो ये आपको अप्रैल और मई तक अच्छे से फ्लावरिंग देते हैं। तो यहाँ भी इनकी भी आप कटिंग लगा सकते हैं। वैसे सीड से ग्रो होते हैं, लेकिन कटिंग से लगाने की अगर बात आती है तो इस तरीके से आप इनकी छोटी से छोटी कटिंग लेके किसी भी सॉइल में लगा देंगे तो ये लग जाती है। और ये फ़िलहाल मैंने पौधे नर्सरी से परचेज़ करके लाए हुए थे और क्या कहते हैं इनको मैंने यहाँ पे इस तरीके से लगा दिया है। तो आप इन्हें भी ज़रूर लगाइएगा। नेक्स्ट हमारा है फ्रेंड्स ये इम्पेंशन से फ्रेंड्स और इनकी भी हम कटिंग लगाना बता रहे हैं किस तरीके से लगानी है। और ये छोटा सा प्लांट था बट मैंने कोशिश करी कि चलो मैं इनके प्लांट बना लेती हूँ नया। तो इतनी छोटी सी कटिंग है, ट्राई कर रही हूँ, I hope लग जानी चाहिए। और सीड भी इसमें बन रहे हैं। यहाँ पे मैंने छोटी सी कटिंग ली है और मुझे इसी गमले में लगाना है। देख सकते हैं कितना छोटा है, मतलब मैंने तीन इंच की है तो छोटी छोटी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। अगर आप भी लगाना चाहते हैं कहीं भी इस तरीके से प्लांट दिखता है, कोशिश करते हैं तो आप ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे मैं उसी में गमले में लगाने वाली हूँ ताकि इनके साथ ये सर्वाइव कर जाए। अगर हम बड़े गमले में छोटे कटिंग लगाते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, पर इस तरीके से लगाते हैं तो I hope ये लग जाए, एक नया प्लांट तैयार हो जाए। कभी कभी होता है जो मदर प्लांट होता है वो बचते नहीं हैं, तो हम लोग कटिंग से इनको सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे इनको भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा अगेव है, ये वेरीगेटेड वाला अगेव है और थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा ये जा रहा है, देख सकते हो आप। तो मैं कोशिश कर रही थी कि इनको मैं अलग छोटे से पॉट में लगा दूँ, क्योंकि यहाँ पे दस इंच का गमला था और बहुत ही छोटा ये पौधा था। और फ़िलहाल छोटे की अगर मैं बात करूँ तो इसमें मैंने कई पौधे लगाए हुए थे, इसी में मैंने लगा दिया था। बट अभी मैं सोच रही हूँ इनको छोटे से जगह में शिफ्ट कर दूँ और मैं दिखा दूँ कि ये भी इसमें मतलब पहले से थोड़ी सी जड़ें आई हुई थी। और इनका जो कॉमन वैरायटी होती है ना वो भी मेरे पास है। वेरीगेटेड वाले थोड़ा सा अलग अलग लगते हैं। इनके जो शेप होता है ना थोड़ा फाउंटेन शेप में होती हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं मुझे, इसीलिए मैं इनको अपने गार्डन में ऐड करना चाह रही। देखिए बहुत अच्छे से इसमें रूट आई हुई है। तो मैं इनको देख सकते हैं वेरीगेटेड वाले भी हैं, शेप इनका जो होता है फाउंटेन वाला। तो मैं सोच रही थी कि मैं जो मेरा एक प्लांटर भी खाली हुआ मैंने ये लगाया हुआ था, ये वाला देख सकते हैं मैंने खुद से तैयार किया हुआ, फेविकोल के डिब्बे थे, पैंट के डिब्बे थे, वही खाली करके मैंने लास्ट ईयर बनाया हुआ था। अभी थोड़ा सा डेंटिंग पेंटिंग करना था पर टाइम नहीं मिल पा रहा पा रहा है और मौसम भी साथ नहीं दे रहा, अभी बदली बदली से है तो फिर मैं नहीं कर पा रही हूँ। क्योंकि इस तरीके के काम अगर हम करते हैं तो धूप भी ज़रूरी होता है फ्रेंड्स, थोड़ा सा पेशेंस भी चाहिए होता है कि हाँ थोड़ा सा एक दो दिन में तो सूख जाए। तो इस तरीके के पॉट को मैं रीयूज़ करूँगी फिर से, बट इनके भी लगा रही हूँ मैं कटिंग इस तरीके से। जब छोटे हैं तो इतने बड़ा पॉट काफ़ी है इनके लिए, बड़े हो जाएंगे तो हम देखेंगे किस गमले में इनको हमें लगाना है। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं लगा दे रही हूँ आने वाले टाइम में, ताकि अच्छे से आ, हमारे गार्डन की शोभा बढ़ा सके। देख सकते हैं बड़ा क्यूट लग रहा है। तो आगे की कटिंग भी लग जाएगी। वैसे ये प्रोपोगेट होते रहते हैं सीड नाइन नीचे से, उनसे हम उनको डिवाइड करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स हमारा यहाँ लालसा है, बहुत ही प्यारे कलर में आती है। इनकी वेरीगेटेड वैरायटी और नॉर्मल वैरायटी जो आती है ब्राउन कलर में, ये पिंक और ब्राउन है। तो इनकी भी कटिंग मैं लगाऊंगी। और अभी मैं जब से लेकर आई हूँ बहुत अच्छे से मैं मेरा साथ दे रहे हैं। और मैं सोच रही थी इसकी कटिंग मैं तैयार कर लूँ और कुछ कुछ मुझे गिफ्ट भी करना, क्योंकि बहुत लोगों को ये प्लांट अच्छा लगा कि अगर हमें आ, फूल नहीं आते हैं तो इस तरीके के पौधे हैं, कलरफुल गार्डन में ऐड करते हैं। तो ये सही है। यहाँ पे छोटे से कटिंग मैं उसी गमले में लगा दे रही हूँ आने वाले टाइम में, ताकि ये लग सके। तो एक हाथ से रिकॉर्डिंग करना, एक हाथ से कटिंग लगाना ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फ़िलहाल मैं यहाँ पे ट्राई कर रही थी। इस तरीके से यहाँ पे मेरा ये लग गया, पानी में बाद में दे दूँगी। फ़िलहाल अभी मेरी कटिंग तैयार होगी, तो आप भी इसकी कटिंग कोई भी मिले लगाना ज़रूर। नेक्स्ट फ्रेंड्स ये हमारा है, इनको कटिंग तो फ़िलहाल नहीं लगाना, मैं लाई थी, सिनेरेरिया है। तो मतलब कई पौधे थे, पंद्रह बीस पौधे थे, तो मैं एक में करके पाँच छः सात ऐसे करके लगा दी थी, क्योंकि शाम हो रही थी और मेरे पास टाइम भी नहीं था। गमले भी थे, मतलब प्रिपेयर तैयार नहीं थे, तो आज मैं इनको सोच रही थी अलग कर दूँ। तो यहाँ पे सिनेरेरिया के जो फ्लावर होते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं, बंचेस में खिलते हैं, विंटर का बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसमें आपको वाइट, पिंक, पर्पल, ब्लू हर कलर के फ्लावर्स मिल जाते हैं। तो मैं इसलिए खुश हो रही हूँ कि मेरे पास ना हो जाएँगे ढेर सारे। तो यहाँ पे भी छोटे छोटे से हैं, मैं सेपलिंग्स लाई थी, छोटे छोटे पौधे लाई थी। तो आज मैं इनको सोच रही थी गमले में दो दो करके लगा देती हूँ, क्योंकि ज़्यादा स्पेस भी नहीं बचा है इस टाइम पे। इतने विंटर प्लांट मैंने ऐड करके रखे हुए गार्डन में कि स्पेस ही नहीं बचा है। तो इनके लिए भी भुरभुरी मिट्टी ही बिल्कुल चाहिए। तो मैं एक में दो दो पौधे करके इस तरीके से लगा दी, क्योंकि आने वाले टाइम इनके जो पौधे बहुत ही हैवी मतलब ब्लूमिंग करते हैं, बहुत ही बड़े भी हो जाते हैं। तो दस इंच का गमला इनके लिए काफ़ी भी छोटे हैं तो इसी में रहने देते हैं, बट जब बड़े हो जाएँगे तो फिर इनके लिए यही गमला छोटा पड़ जाता है। तो इतने छोटे पॉट उनके लिए काफ़ी हैं, छोट नहीं, छोटा नहीं बोलेंगे, बट दस इंच का तो है ही है। नेक्स्ट फ्रेंड्स हमारा ये है, ये फ्रेंड्स रियो का प्लांट है, वो ये रियो की अदर वैरायटी है। मतलब इनके तीन प्रकार की वैरायटी होती है। एक में फ्लावर आते हैं, इसमें पता नहीं आती है नहीं, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम गार्डन में ऐड किया है। बहुत ही प्यारे लगते हैं। एक वेरीगेटेड भी आती है, एक बोट लिली के नाम से रहता है, और ये है छोटी सी मतलब वैरायटी है। तो यहाँ पे मैंने एक कटिंग लगाई हुई थी अपने ग्राउंड गार्डन से लाके। तो कहीं भी दिखे ना एक आपके आपको कहीं पे, तो छोटी से छोटी कटिंग ला के ज़रूर अपनी गार्डन में ऐड करिएगा। बहुत ही प्यारे ये लगते हैं जब आप लाएंगे पर्पल कलर ग्रीन कलर में। और फ्रेंड्स इनकी भी कटिंग में लगाना चाह रही थी, हैंगिंग के लिए बहुत ही प्यारे लगते हैं। और इनके जो पत्ते थोड़ा सा मनी प्लांट से दिखती है, बट ये मनी प्लांट नहीं है। इनकी लीफ वेरिएशन आप देख सकते हैं, येलो और ग्रीन रहती है। तो यहाँ पे मतलब ग्राउंड गार्डन पे लगा हुआ था, तो यहाँ पे मैं बोल रही थी सिस्टर से कि मुझे चाहिए कटिंग, तो बता भी रही थी मैं किस तरीके से कटिंग में लगानी है। हैंगिंग में लगाऊंगी फ़िलहाल, बहुत ही प्यारे हैं, बस ये लग जाए एक बार, फिर मैं इनसे देखना कितना प्लांट तैयार करती हूँ। और इसमें पहले से ना एरियल रूट्स बने हुए रहते हैं।
नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स यहाँ पे कोलियस। तो इसको मैंने कटिंग से ही तैयार किया है, फ़र्स्ट टाइम नई वैरायटी ऐड करी है गार्डन में ये वाली। तो इनकी भी कटिंग हम ईज़िली ग्रो कर सकते हैं अगर आपके पास है तो। अभी थोड़ी सी ग्रोथ इनकी हो रही है और विंटर में थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है केयर करना। ये भी नई वैरायटी थी, कटिंग से मैंने लगाया हुआ है ग्रीन कलर का। अभी भी थोड़ा सा ओस कोहरे की वजह से मुरझाए हुए हैं, तो कोलियस की भी कटिंग आप ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट हमारा ये फ्रेंड्स रियो है, वेरीगेटेड वाले हैं, तो इनकी भी कटिंग से मैंने तैयार किया है। बहुत ही प्यारे लगते हैं इनके कलर। छोटे से पॉट में चार इंच छः इंच के जैसे गमले में लगा सकते हैं। ये पेंट का बॉटल है, इसमें मैंने लगाया हुआ है, बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आप इनको भी ज़रूर ऐड करना अपने गार्डन में कटिंग से। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है ये अजवाइन का प्लांट, इसको मैक्सिकम मिंट भी बोलते हैं। एक मेडिसिन प्लांट होता है, आपके गार्डन में हमेशा हरा भरा बना रहता है और ये फ्रेंड्स डोरमेंसी में जल्दी जाते भी नहीं हैं, तो छोटी सी छोटी कटिंग आप लेके लगा सकते हैं। इनको फ्रेंड्स अगर इनके पास या पत्तियाँ हम ज़रा सा टच कर लेते इतनी स्मेल आती है, मीन खुशबू आती है, बहुत ही अच्छा लगता है, थोड़ा सा मतलब नो फ्रेश फ्रेश फील होता है। तो कहीं भी कटिंग अगर दिखे तो ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करना। बहुत ईजी टू ग्रो प्लांट है, बस छोटी सी स्टेम ला के कहीं भी गाड़ दोगे ना तो ये लग जाती है और आपका साथ भी नहीं छोड़ती है। तो आप मैक्सिकन मिंट की भी कटिंग लगाना, यानी अजवाइन का प्लांट ये लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है फ्रेंड्स मनी प्लांट। तो ये मैंने हैंगिंग में लगाया हुआ है और ज़्यादातर ये हैंगिंग में ही अच्छे लगते हैं। गमले बड़े गमलों में भी अच्छे लगते हैं, तो इनकी भी कटिंग हम छोटी सी लेके लगा सकते हैं इस तरीके से, जहाँ पर रेले रूट्स बने हुए होते हैं। छः सात इंच की या एक दो इंच सिंगल लीफ से भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से छोटी सी कटिंग ली। आप कहीं भी डिस्पोजल गिलासेस में कहीं भी गाड़ देंगे ये लग जाती है, पानी में भी आराम से ये लग जाने वाले पौधे होते हैं। सो फ्रेंड, ये थी आज की हमारी वीडियो कि आप नए साल में इन पौधों की कटिंग लगा के शुरुआत कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी मेरे ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं friends new video, new plant, new information के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.